वृष्णन वालेकम अ। अस्टा वालेकम, अधिस आमेज शफी, आइंब बाक विट विडियोस एन्वेस्मेंट गाइडलाइन्स या इन्फोर्मेटिव वीडियोस इनको कहलें, रिगारडिंंग स्टॉक मारकेट्स, गोर्ल मारकेट्स, ग्रूर ओल वगरा की इन्वेस्टम investment decisions, फिर मैंने फर्दर आपको का interest rates वगारे भी नज़र रखा रखे कि जब interest rates गिरते हैं, banking stocks को नुकसान पहुंचता है, उनके shares की prices गिरती हैं, लेकिन leverage companies को फायदा होता है and vice versa, ठीक, exports की मैंने बात की कि किस तरीके से currency depreciate हो तो export stocks को फायदा होगा, आप export stocks में investment कर दें, ठीक, export companies के stocks में investment कर दें, अची इसी तरीके से मैं आपको आज एक बड़ी जबरदर सीध और बताऊंगा correlation देखा करें, investment करते वाग कहीं भी correlation देखा करें, correlation का मतलब होता है, एक चीज का दूसरे पर जैसी oil prices बढ़ती है आपको उन countrys की currencies में investment कर देनी चाहिए, क्योंकि oil-based economies है, oil prices बढ़िए तो उनको फायदा होगा, उनकी currencies strengthen होगी, आप उनकी currencies में invest करें, वहाँ से भी आप कमाएंगे, ठीक है? oil prices गिरी, तो जाहरे सी बात है जो oil-based countries, oil-based economies है, उनकी currency को जोको उनको पता था pound गिरेगा, क्यों भाई? correlation है न, Brexit होगा, UK से लोग निकलेंगे, companies निकलेंगी, तो automatically शायद UK economy effect होती है, और pound prices गिरी, आपने देखा भी तक यार, Brexit की news आती ही, जो है वो pounds अच्छा खासा, UK pound जो है वो, गिर गया था, इसी तरीके से, फर्दर, अगर मैं आपको easy language में बता हूँ, यहां की markets के अवाले से देखें, मिसाल के तोर पे, मुझे किसी ने news दी, क्यार, आपको पता है, पाक, Suzuki motor company जो है नहीं, जो Suzuki गाड़िया बनाती है, इसने बे ताशा गाड़ियां बेची हैं, यह स्कॉर्टर इसने बे ताशा गाड़ियां बेची हैं, तो इसकी profitability बढ़ेगी, आप इसके shares भाई करो, मैं फॉरन यह खबर लेती ही, जो है न, वो भागा, कि यहर मैं किसी तरह Suzuki motor company जो है न, shares भाई करो, तो shares न आप पर लॉक हो गए तो मुझे मिली नहीं लेती है, ठीक है, अब मैं मायूस होके वापस आ जाओ, वो बना के वापस आ जाओ, correlation कुछ ही दोगा, कहते हैं, आपको अगर पता लगा न, कि Suzuki ने बहुत गाड़ियां बेची हैं, उसके stocks में investment करो, उसको नफ़ा होगा company को, तो आप उसके stocks में investment करने जाओ, मिल जाते हैं, बहुत अच्छी बात हैं, नहीं मिलते हैं, तो भी बहुत अच्छी बात है, correlation देखो, फॉरन पाक सुजू के share बढ़ा है न, सुजू की गाड़ियों में बैटरी कौन से लगती हैं, जब गाड़ियां ज़्यादा बिकियें, तो बैटरी बे तो ज़्यादा बिकियें, कि Excite को फायदा होगा, तो आपको सुजू की मिल गया, तो यह नहीं आप जनरल टायर ना ले, या आप वो ना ले Excite, को रिलेशन है, सुजू की के शेर प्राइस बड़ी, उनको अगर नफा हुआ इस रीजन की वज़ा से, तो अटोमाटिकली ज़नरल टायर, एकसाइट इन सब में फायदा होगा, तो इस इस कॉल्ड को रिलेशन, आपने इन्वेस्मेंट्स करते वक्त, हमेशा को रिलेशन का भी ख्याल रखना है, कि एक चीज़ पर इंपाक्ट आने से, दूसरी चीज़ पर इंपाक्ट आएगा, तो मैं जो है, एक चीज़ में फायदा हुआ है, तो दूसरे को भी फायदा हुआ है, TKG, थांक्यो रिमाच्च, टेक क्यार.